बताना क्या गया। सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Bank Ladder पर। दोस्तों आज कुछ मुझे यहाँ दिक्कत महसूस हो रही है कि यहाँ पे हो सकता है कुछ नेट का इशू हो, तो आप लोग बताइएगा कि सेशन चल पा रहा है या नहीं चल पा रहा है। अगर ये चल पा रहा है तो ठीक है, अगर नहीं चल पा रहा है दोस्तों इस सेशन को बाद में करेंगे, ठीक है, बस बताइएगा दोस्तों। दोस्तों आज थोड़ा यहाँ पे ब्रॉडबैंड का इशू है, नेट का इशू है, इस वजह से ये क्लास एस जो है स्पीड नहीं आ रही है। अगर दोस्तों ये चल जाए, भगवान करे ये चल जाए, तो हम लोग का दिन बर्बाद ना हो, क्योंकि भाई रात भर जाग करके आप लोग के लिए करंट अफेयर तैयार करना, फिर उसे सुबह प्रेजेंट करना और आपका भी सुबह सुबह उठना। तो दोस्तों यहाँ पर लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग के ऊपर बाधक बना हुआ है ये नेट, जो कि हम लोग को परेशान कर रहा है दोस्तों, जो हम लोगों को यहाँ पे परेशान कर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है नेट की, तो ये क्लास अगर नहीं चल पाएगी मेरे भाई तो ये क्लास जो है मैं फिर से करूंगा, आप लोग एकदम टेंशन मत लेना, ठीक है। ठीक है, अभी चल रही है क्लास तो बताओ कि यस सर क्लास चल रही है, शुरू करते हैं, एक बार शुरू करते देखते हैं क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर P S R ten code use करके आप Unacademy के कोई भी बैचेस ले सकते हैं। 28 तारीख को बैच आ गया, चालीस हजार रिकॉर्डेड कंटेंट, बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन, अंठानवे हजार बच्चों का भरोसा यहाँ पर है, है ना दोस्तों। अगर देखा जाए एक्सेलरेटर बैच भी एसबीआई क्लर्क के लिए है, रणविजय सीटी बैच भी है। 28 जुलाई को बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। P S R ten code use करेंगे दोस्तों, इनरोल करेंगे, स्कॉलरशिप टेस्ट देंगे संडे को सुबह 10 बजे Unacademy ऐप पर, जहां पे पहला prize air Apple iPad mini है, दूसरा एयर आईपॉड है, तीसरा जेबीएल का स्पीकर है, ठीक है दोस्तों। बैंक एसएससी कॉम्बो यहाँ पर, बैंक आरबीआई नाबार्ड कॉम्बो, ये सब भी है, क्विजेस हैं। आज हम ज़्यादा टाइम यहाँ नहीं लेंगे क्योंकि आज नेट की यहाँ पे इशू मुझे दिख रही है, तो मैं जल्दी से जल्दी सोचूंगा कि आज करंट अफेयर पे आ जाते हैं और करंट अफेयर पढ़ लेते हैं, क्योंकि नेट का कोई भरोसा दिख नहीं रहा है, नेट का कोई भरोसा दिख नहीं रहा है, ठीक है। अब आप लोग को बस ये बताना है कि क्लास कैसी चल रही है, क्लास ठीक चल रही है या नहीं, ठीक है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को गुड मॉर्निंग।
चल रहा है सही, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन, जी ट्वेंटी पर्यावरणीय मंत्रियों की बैठक कहां आयोजित की जाएगी? जी ट्वेंटी के किसी भी लेवल की मीटिंग का अगर क्वेश्चन आ जाए तो उसका आंसर हमारा क्या होगा मेरे भाई? उसका आंसर होगा इटली। क्या आंसर होगा? इटली आंसर होगा कि इटली में हो रहा है, है ना। इस बार इटली में हो रहा है जी ट्वेंटी की मीटिंग, कुछ भी होगी। पिछले बार सऊदी अरब में हुई थी, अगली बार इंडोनेशिया में होगी मेरे भाई। इंडोनेशिया में, पहले ये इंडिया में होने वाली थी, लेकिन भारत जो है अपनी प्लेटिनम जुबली मनाएगा तो इसलिए उसने 2022 से 23 कर लिया और इंडोनेशिया ने 2023 से 2022 कर लिया। तो 2022 में जी ट्वेंटी इंडोनेशिया और 2023 में अपने प्यारे भारत में, 2021 में इटली में और सऊदी अरब में हुआ था 2020 वाला, है ना। क्लियर है, याद रहेगा। जी ट्वेंटी में 19 तो कंट्री है दोस्तों, लेकिन बीसवां कौन है? बीसवां यूरोपियन यूनियन है। तो कुल मिला के देखा जाए तो 27 देश और हैं, 19 देशों के अलावा 27 देश और है जी ट्वेंटी में। क्लियर है। वेनिस इटली में आप नहीं कह सकते हो क्योंकि अलग अलग लेवल की मीटिंग अलग अलग जगह होती है, ठीक है, क्लियर है। अलग अलग लेवल की मीटिंग अलग अलग जगह होगी, उसी देश में होगी लेकिन अलग अलग शहर में होगी। तो बिल्कुल यहाँ पे डी आंसर आ रहा है, है ना। अगर हम लोग ने बात की कि जी सेवन कहाँ हो रहा है, तो जी सेवन यूके में हो रहा है, 2021 में यूके में हो रहा है मेरे भाई। और अगला कहाँ होगा? अगला जर्मनी में होगा 2022 में। उसके अगली बार कहाँ होगा? जापान में होगा 2023 में। फिर फिर यहां भी इटली में होगा 2024 में, ठीक है। यहां पे अगर देखा जाए 2024 वाला तो ब्राजील में होगा। जी सेवन, जी ट्वेंटी ये दोनों आपने देख लिया है ना। ये जी ट्वेंटी की रिपोर्ट है, ये जी ट्वेंटी की रिपोर्ट है। इसके बाद अगर ब्रिक्स पूछा जाए, ब्रिक्स तो इस बार इंडिया में हो रहा है ब्रिक्स समिट, अलग अलग लेवल की मीटिंग इंडिया में। अगली बार चाइना में, फिर साउथ अफ्रीका में, फिर ब्राजील, फिर रशिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका, फिर ब्राजील, फिर रशिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका। अगले 20, 25, 50 साल का मैंने बता दिया, समझने वाले समझ गए होंगे, है ना। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। A I F F footballer of the year award से किसे सम्मानित किया, किसने जीता है, किसे सम्मानित किया गया है? ए I F F footballer जो है अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया, फटाफट से बताइएगा। तो दोस्तों यहां पर जो है कि भारत, भारतीय टीम के डिफेंडर हैं, भारतीय टीम के फुटबॉल के डिफेंडर हैं दोस्तों संदेश झिंगन। संदेश झिंगन जी को यहां पे सम्मानित किया गया। संदेश झिंगन जी को यहां पे क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। सुनील छेत्री जी जो है, ये जो है चौहत्तर गोल करके ये जो है दूसरे नंबर पे आ गए हैं हाईएस्ट गोल उस करियर में। ये भारतीयों के लिए एक सम्मान की बात है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो दोस्तों 109 गोल करके पहले नंबर पे हैं। लियोन मेसी दोस्तों बहत्तर गोल करके चौथे नंबर पे हैं। जी हाँ, ये चौथे नंबर पे हैं, ये पहले नंबर पे हैं, ये तीसरे नंबर पे हैं, दूसरे नंबर पे हैं। तो फिर तीसरे नंबर पे कौन है? तीसरे नंबर पे कौन है? तीसरे नंबर पे है दोस्तों तिहत्तर गोल करके, तिहत्तर गोल करके अली मबखूत, मबखूत, ये तीसरे नंबर पे तिहत्तर गोल करके, ठीक है। तो इस समय क्रिस्टियानो रोनाल्डो के बाद कोई है तो हमारा भारतीय धुरंधर है जिसका नाम है सुनील छेत्री, ठीक है। क्लियर है? बिल्कुल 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 सही कह रही है थोराट जी आप। भारत के सीनियर डिफेंडर संदेश झिंगन को एआईएफएफ पुरुष footballer of the year season का जो है कि नॉमिनेशन दिया गया। यह पहली बार है कि विशाल केंद्रीय डिफेंडर को AIFF player of the year का अवार्ड मिला है। 2014 में इन्हें emerging player of the year का अवार्ड मिल चुका है। एआईएफएफ का मतलब है दोस्तों all India football federation. All India football federation के हेड प्रफुल्ल पटेल। 23 जून 1937 को इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों, और द्वारिका दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। यहीं पे दोस्तों अगर हम लोग फीफा की बात कर ले, जो इंटरनेशनल संस्था है इसकी, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? इसका मुख्यालय ज्यूरिक में है। कहाँ पे? ज्यूरिक में। इसी ज्यूरिक के एयरपोर्ट की मदद से भारत में नोएडा में जेवर एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, जहां से भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा नोएडा फिल्म सिटी तक जाने वाली है यूपी में, ठीक है। फीफा, फीफा में भारत की रैंकिंग कितनी? 105वीं रैंकिंग है ना, फटाफट बताइएगा। क्लियर? चलिए, bank with a soul, bank with a soul Equitas, ये बुक हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई है? यह बुक हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों इन्होंने लिखा है कि एक बैंक जिसको सोल से तैयार किया गया वो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है, जिसने कम से कम तीस हजार औरतों की जिंदगी बदली है, उनको लोन दिया है। अब ये कौन है मैडम? तो ये मैडम आईएएस ऑफिसर रही हैं, सीके गैरियाली हैं, जिन्होंने बताया है ये इक्विटास ट्रस्टी रही है इक्विटास की, और इन्होंने बताया है दोस्तों, ठीक है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर डी सुब्बा राव ने इस पुस्तक का विमोचन किया है। ये पुस्तक लिखी किसके द्वारा गई है? डॉक्टर सी के गरियाली मैडम के द्वारा लिखी गई है।
इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के सफर को इन्होंने बताया है कि किस तरीके से एक माइक्रो फाइनेंस कंपनी थी, फिर ये जो है इस ट्रस्ट की ट्रस्टी भी थी मैडम, और इन्होंने महिलाओं के जीवन को बदलने के लिए किस तरीके से वहां पे लोन दे दे के महिलाओं के जीवन को बदला है, उस पूरी कहानी को, उस पूरी यात्रा को इन्होंने इस बुक में लिखा है। आज इक्विटास एक माइक्रो फाइनेंस कंपनी से स्मॉल फाइनेंस बैंक बन चुका है और इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में है। स्टैब्लिश हुई थी 2016 में और वासुदेव पीएन इसके सीएमडी हैं और इसकी टैगलाइन है मेरे भाई इट्स फन बैंकिंग। क्या टैगलाइन है? इट्स फन बैंकिंग इसकी टैगलाइन है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो वासुदेव पीएन इसके सीएमडी है, याद रखिएगा। सीएमडी की अब नया जो है पोस्ट आ गया है सीईओ एंड एमडी, और किसी भी बैंक के सीएमडी के अपॉइंटमेंट एक संस्था है बैंक बोर्ड ब्यूरो ये करती है। अब बैंकों के सीएमडी के अपॉइंटमेंट कभी भी बैंक नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स, बहुत ज्यादा करप्शन देखने के बाद ये डिसीजन भारत सरकार द्वारा लिया गया कि अब बैंक बोर्ड ब्यूरो ही जो है कि हायर अपॉइंटमेंट करेगा। ठीक है, बैंक बोर्ड ब्यूरो के हेड कौन है? भानु प्रताप शर्मा है। कौन है? भानु प्रताप शर्मा, सूर्यवंशम वाले भानु प्रताप शर्मा। तो किसी भी बैंक के सीएमडी का अपॉइंटमेंट या अपर मैनेजमेंट का अपॉइंटमेंट पूछ ले तो आप फटाक से बता देना triple B, bank board bureau. Chennai में दोस्तों जितने भी बैंक इंडियंस हैं, सरकारी बैंकों में जितने भी बैंक इंडियंस हैं उनका भी हेडक्वार्टर होता है। जैसे इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में और इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में। दोस्तों इंडियन ओवरसीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ये दोनों बैंक प्राइवेट होने जा रही है, ऐसा जो है भारत सरकार का शासनादेश आ गया है। ठीक है, चलिए, तो आईडीबीआई बैंक पहले ही प्राइवेट हो चुकी है सरकारी से, अब इन दोनों के पीछे पड़े हुए हैं। इसके लिए पब्लिक इंटरप्राइज डिपार्टमेंट बना करके वित्त मंत्रालय का छठा डिपार्टमेंट बना दिया गया है ताकि 300 कंपनियां डिसइन्वेस्टमेंट करके प्राइवेट की जाए और उससे खजाना भरा जाए। हाल ही में किसने पुस्तक पल्लेकू पट्टाभिषेकम पुस्तक का विमोचन किया दोस्तों? Recently who has release the book Palleku Pattabhishekam. तो ये बुक दोस्तों यहाँ पर वेंकैया नायडू जी के द्वारा, आजकल वेंकैया नायडू जो राज्यसभा के सभापति हैं, हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं, ये बहुत सारे बुक का विमोचन करते हैं, है ना, बहुत सारे बुक का ये विमोचन करते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने पूर्व सांसद या, याल मंचिली शिवाजी, ये बुक किसकी है? सांसद याल मंचली शिवाजी की लिखी हुई बुक है पल्लेकू पट्टाभिषेकम, है ना। ऐसे ही मुझे याद आ रहा है कि कन्नड़ में एक बुक लिखी थी वीरप्पा मोइली ने, जो कि कांग्रेस के समय में पेट्रोलियम मंत्री थे, उन्होंने लिखा था बाहुबली दिग्विजयम, अभी उनको साहित्य अकेदमी पुरस्कार मिला है कन्नड़ भाषा के लिए। हिंदी के लिए अनामिका को मिला है टोकरी में दिगंत के लिए, इंग्लिश में when the God God is traveller के लिए अरुंधति सुब्रमण्यम को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। 20 लैंग्वेज में टोटल ये इस बार अवार्ड दिया गया है। लैंग्वेज कितनी है ये याद रखना है, क्योंकि जब बहुत अवार्ड होते हैं तो नंबर्स याद रखने होते हैं। जैसे कि पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। पद्मश्री पद्म 102 लोगों को, पद्म भूषण 10 लोगों को, पद्म विभूषण 7 लोगों को दिया गया, जिसमें शिंजो आबे जी को भी दिया गया, सुदर्शन पटनायक को भी दिया गया। दोस्तों हाल ही में मध्य प्रदेश की रुबीना फ्रांसिस ने पेरू इवेंट में गोल्ड मेडल जीता, वह किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये शूटिंग से संबंधित है, याद रखेंगे, ठीक है। पेरू इवेंट में तो शूटर, देखिए कभी भी कोई भी अगर आपके प्लेयर है तो मध्य प्रदेश की है, नाम भले अंग्रेजों वाला हो, तो शूटिंग से रिलेटेड है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। और कभी ये भी पूछ सकता है रुबीना फ्रांसिस किस देश से है, क्योंकि नाम अंग्रेजी है, तो दोस्तों मध्य प्रदेश की है, याद रखिएगा, इंडिया की है, मध्य प्रदेश की, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, इन्होंने पैरा स्पोर्ट क्लब में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। महिलाओं के 10 मीटर एयर पिस्टल पैरा इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है। इन्होंने दो सौ अड़तीस दशमलव अंक हासिल करके तुर्की की आयसेगुल पहले लार, क्या नाम है यार, पहली बार नलार का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इस जीत ने उन्हें टोक्यो समर पैरा ओलंपिक में भारत के लिए कोटा भी दिला दिया है। तो दोस्तों अभी पैरा ओलंपिक होने वाला है, जहां ओलंपिक होता है वहीं पे पैरा ओलंपिक होता है, ये बात भी याद रखेंगे, ठीक है। जैसे कि 2032 वाला जो पैरा ओलंपिक और ओलंपिक है वो ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में होने वाला है। 2028 वाला दोस्तों ये लॉस एंजलिस में होने वाला है, लॉस एंजलिस में होने वाला है। 2024 वाला पेरिस में होने वाला है और 2021 वाला तो आप लोग जानते ही हैं टोक्यो में शुरू हो गया, कल 23 जुलाई को शुरू हो गया ताबड़तोड़ तरीके से। आईडीबीआई को एलआईसी ने खरीद लिया तो आईडीबीआई प्राइवेट कहलाएगा। पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सिंपल कॉन्सेप्ट समझो, आईडीबीआई में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर था 51% से ज्यादा, तब ये सरकारी थी। अब जैसे ही ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 49% हुआ तो ये जो कंपनी है ये प्राइवेट कंपनी हो जाएगी। मेजॉरिटी ऑफ द शेयर किसी का भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, मेजॉरिटी ऑफ द शेयर किसी में बटा हुआ हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। 51% से कम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर हुआ तो भाई ये प्राइवेट हो जाएगी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने शेयर एलआईसी को बेच दिए, इससे कोई मतलब नहीं एलआईसी खरीदे या कोई भी खरीदे। अब तुम सोच रहे हो कि एलआईसी तो सरकारी है, एलआईसी ने जब खरीदा है तो ये भी सरकारी हो जानी चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं होता है।
ऐसे तो आरबीआई की कंपनी है तुम्हारी क्या, बीआरबी एनएमपीएल, जो कि नोट प्रिंटिंग प्रेस है, ये तो प्राइवेट लिमिटेड है, भारतीय reserve bank note private limited. SBI की कंपनी है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस, ये तो प्राइवेट कंपनी है। एलआईसी की खुद एक कंपनी है, बहुत सारी कंपनियां, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस, ये भी प्राइवेट कंपनी है। तो सरकारी केवल एलआईसी क्यों है? क्योंकि उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 50 परसेंट से ज्यादा शेयर है। एसबीआई क्यों है? क्योंकि इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 50 परसेंट से ज्यादा शेयर है। एसबीआई लाइफ में नहीं है 50 percent share government of India का, वहां पे एसबीआई का है। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में एलआईसी का है शेयर, ना कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, इसलिए प्राइवेट है। समझिएगा मेरी बात, थोड़ा ब्रेन लगाइए, थोड़ा मस्तिष्क का यूज कीजिए मेरे भाई, ठीक है? क्लियर है? बात समझ में आ गई? अभी बात समझ में आ गई। 2036 इंडिया की दावेदारी है, फाइनल नहीं हुआ है आकाश। दोस्तों ब्रेन डे कब मनाया जाता है? ब्रेन डे मनाया जाता है 22 जुलाई को। ब्रेन डे मनाया जाता है 22 जुलाई को। 22 जुलाई को ही 22/7 कहते हैं, और 22/7 मान होता है पाई का, तो पाई डे भी मनाया जाता है 22 जुलाई को। दोस्तों when is national broadcasting day is celebrated? दोस्तों अभी आपको पता है इंडियन ब्रॉडकास्टिंग जो फाउंड वो है जहां पे कंप्लेन करते हैं हम न्यूज चैनल और सारे मीडिया का, इसका नाम अभी आईबीडीएफ रख दिया गया है क्योंकि डिजिटल वर्ड इसमें जोड़ दिया गया है ताकि ओटीटी platform को भी शिकायत हो सके कि ओटीटी platform कुछ भी परोस रहे। बात ब्रॉडकास्टिंग की हो रही, प्रसारण की हो रही है, तो पहले तो टीवी भी नहीं था तो रेडियो पे प्रसारण होते थे। मिल्खा सिंह जीत रहे हैं पाकिस्तान में, ये सुना जाता था। 1983 में कपिल देव विश्व कप जीत रहे हैं, ये सुना जाता था कि ये मार दिया उधर बाउंड्री की तरफ। तो भाई साहब वो दौर भी आपके पूर्वजों ने देखा है। तो दोस्तों 23 जुलाई को ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जाता है, राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे 23 जुलाई को मनाया जाता है। ठीक है, क्लियर है? आज ही के दिन उन्नीस सौ सत्ताईस से भारतीय प्रसारण कंपनी इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के तहत बॉम्बे स्टेशन से 1927 में दोस्तों पहली बार, ये स्टैटिक जीके है, देश में पहली बार रेडियो प्रसारण प्रसारित किया गया था। ये क्वेश्चन आपसे अगर एग्जाम में पूछ लिया कि बताइए कि रेडियो प्रसारण देश में पहली बार कब हुआ था, तो आपका आंसर होगा 1927 में। अगर ये पूछ लिया कहां से हुआ था, तो बॉम्बे स्टेशन से हुआ था, ये भी आपको याद रखना होगा। ठीक है, इसके बाद मेरे भाई अगर मान लो ये पूछ ले भारत की पहली मूवी 1913 में आई थी जब रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज मिला था गीतांजलि के लिए, उसी समय हरीश चंद्र मूवी बना के दादा सा, दादा साहेब फाल्के ने पहला मूवी भारत का बनाया था, इसलिए इन्हें हम भारतीय फिल्म जगत का जनक कहते हैं। 1931 में, जब 1931 में शहीद भगत सिंह को फांसी दी जा रही थी, उसी समय दोस्तों एक बोलती हुई मूवी आई थी, उसका नाम था आलम आरा। आलम आरा, ठीक है, जो पहली बोलती हुई मूवी थी। तो ये भी याद रखिए, जब रेडियो की बात हो रही है तो पहली मूवी भी याद रख लीजिए और उसका भी ईयर याद रख लीजिए, 1927 को याद ही रख लिया। रेलवे कब पहली बार बॉम्बे से चलाई गई थी दोस्तों? ठाणे से बॉम्बे के बीच में कब चलाई गई थी रेलवे पहली बार, ये बताइए। यूनेस्को द्वारा किस धरोहर को विश्व विरासत सूची से हटाया गया है और क्यों? चलिए ये तो आपको पता होगा कि हटाया गया है, ये तो आप लोग जान ही गए होंगे, बहुत बड़ी न्यूज है, लेकिन क्यों? अजंता की गुफाओं को हटाया गया है, आगरा के किले को हटाया गया है, एलोरा की गुफाओं को या चोल मंडलम की चोल वंश के मंदिरों को हटाया गया है, किसको हटाया गया है? सरोज ठाकुर का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। 1853 में ठाणे से मुंबई के बीच में पहली बार रेलवे की ट्रेन चलाई गई थी, ठीक है। उस समय मुंबई नहीं कहा जाता था, बॉम्बे कहा जाता था। नेहा बता दी 34 किलोमीटर चलाई गई थी। वाह, नहीं नहीं वाह। दोस्तों बात की जा रही है कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का मतलब क्या है? ऐतिहासिक धरोहर, सांस्कृतिक धरोहर, प्राचीन धरोहर जिसका संरक्षण करना है, क्योंकि वो प्राचीनता के लिए ही उसका संरक्षण किया जाएगा कि हाँ ये बहुत प्राचीन है, इसको सजो, कि हमारा इतिहास ऐसा था, ये हमारी आने वाली पीढ़ी को पता चल सके, इसके लिए ना वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है कि बनाए जाते हैं, जिसको यूनेस्को संरक्षित करता है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. UNESCO में भारत के प्रतिनिधि विशाल वी शर्मा, इसीलिए न किया जाता है। अब अगर कोई आदमी उसको ना माने और लिवरपूल रिवर फ्रंट पे भाई साहब बड़े बड़े अपार्टमेंट और अट्टालिकाएं बनाने लगे, उसका डेवलपमेंट करने लगे, अति विकास करने लगे, तो वो प्राचीनतम चीज तो खत्म हो जाएगी, उसका आधुनिकीकरण शुरू हो जाएगा। तो इसलिए हेरिटेज साइट को तो वैसे ही हमारे यहाँ एक योजना चलती है, हृदय योजना। हृदय योजना में heritage city development and augmentation योजना, इस योजना का काम ही है कि जो भी ऐतिहासिक स्थल है उसको आसपास की भी चीजों को ऐसा बनाइए, अगर बना भी रहे हैं कि लगे उसी से रिलेटेड है। जैसे कि आगरा के पास अगर ताजमहल के पास और जो किला है आगरे का उसके आसपास की बिल्डिंग रेड कलर में रंग दी गई है, सारे ग्लोसाइन एक कलर में, और वो मुगल कालीन जो भी वहां पे पत्थर बिछाए जाते हैं मुगल कालीन पत्थर बिछाए जाते हैं उसी कला से रिलेटेड।
बनारस में दशाश्वमेध घाट प्राचीन घाट है, जो कॉरिडोर है जिसे विश्व विरासत स्थल के टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है, उसे अगर प्राचीन से वर्तमान बना दोगे तो लिस्ट से हट ही जाएगा भाई। उसमें उन्होंने पूरा प्राचीनतम और पत्थर बिछा दिया है और सारे कलर एक कलर से पेंट कर दिए हैं पूरे पूरे एरिया को, तो उसको जो कि और प्राचीन बना दो वैसा लगे ना, इसको आधुनिक बना दोगे तो फिर यूनेस्को क्या करेगा। यूनेस्को ने एक फुटबॉल स्टेडियम की योजना सहित अति विकास के बारे में, अब वहां पे एक फुटबॉल स्टेडियम भी बना रहे हैं। विश्व धरोहर स्थलों की सूची से लिवरपूल को हटाने के लिए संकीर्ण रूप से मतदान किया है। चाइना की अध्यक्षता में समिति की वार्ता में तेरह प्रतिनिधियों ने प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया। चाइना चेयर कर रहा है यूनेस्को को, यह बात याद रखेंगे। और दो तिहाई वोट चाहिए तो तेरह वोट फेवर में पड़े हैं कि हटा दिया जाए, पांच लोगों ने कहा नहीं हटाया जाए, पांच ने विरोध किया। वैश्विक सूची से किसी साइट को हटाने के लिए एक से अधिक दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है। मेरी आवाज सुनिएगा अगर नहीं दिख रहा होगा तो। इससे पहले केवल दो स्थानों ने अपनी विरासत का दर्जा खोया है अब तक। 2007 में ओमान में अरेबियन ओरिकस ने खोया है, अरेबियन ओरिकस सेंचुरी, जब वो अभ्यारण्य ही नहीं बचा होगा तो उसे लिस्ट में रखने का कोई मतलब ही नहीं रहा होगा भाई, उसको संरक्षित करना है ना। उसके बाद 2009 में जर्मनी में ड्रेसडेन एल्बे घाटी को भी सूची से हटाया गया है। ऐसी सूची हटा दी जाती है, वे इन स्थलों को ठीक से संरक्षित नहीं रखते हैं, उन्हें हटा दिया जाता है। ठीक है, लिवरपूल को सूची से क्यों हटाया गया? 2012 में लिवरपूल को खतरे में विश्व विरासत की सूची में रखा गया। लिवरपूल के मामले में इसके ऐतिहासिक तट के लिए सेवन बिलियन डॉलर की एक नई योजना यह है इस सरकार ने ला दिया, जिसके कारण इस सूची से इस शहर को हटा दिया गया। इस परियोजना में लग्जरी अपार्टमेंट्स का निर्माण हो रहा है, जिससे कि यूनेस्को की ये चिंताएं बढ़ गई हैं। ठीक है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है दोस्तों। यूनेस्को के हेड है ऑड्रो अजोले और इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव है विशाल वी शर्मा। विशाल वी शर्मा ये भारत के प्रतिनिधि हैं वहां पे। और दोस्तों इसकी जो इसका जो स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। 16 नवंबर 1945 को यह आया था। 16 अक्टूबर 1945 को फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन आया था, जिसके 75 साल पूरे होने पे भारत सरकार ने क्वाइन जारी किया। रोम में इसका हेडक्वार्टर है। और 24 अक्टूबर 1945 को, सेम ईयर की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशन आया था, जिसके 75 साल पूरे होने पे भारत सरकार ने स्टैंप जारी किया है।
पचहत्तर का। दोस्तों बात करें तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत के 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, इंडिया के 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं। लेकिन दोस्तों कुछ टेंटेटिव लिस्ट में भी डाले जाते हैं, यानी अस्थायी सूची में, अस्थायी सूची में यानी कि टेंटेटिव लिस्ट। 38 तो स्थायी सूची हो गई, अब कुछ रिजर्व में भी रखे जाते हैं, भारत की तरफ से नॉमिनेट करके भेजे जाते हैं। ये अभी तक 42 थे, लेकिन 6 और भेजे गए हैं, तो अब दोस्तों टोटल टेंटेटिव लिस्ट की संख्या 48 हो गई है। टोटल लिस्ट की संख्या 48 हो गई है। उन 6 हेरिटेज साइट्स का क्या नाम है जिसे भेजा गया है टेंटेटिव लिस्ट में? बनारस का गंगा घाट, कांचीपुरम तमिलनाडु के मंदिर, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का, महाराष्ट्र का जो मिलिट्री आर्किटेक्चर है पहाड़ी दुर्ग है, शिवाजी के जो 12 दुर्ग है पहाड़ों पर, वो हीरे बेकाल का जो प्रागैतिहासिक काल, आदि मानव काल के जो अभी भी घर बचे हुए हैं दोस्तों, ये भी देखने के लिए एक चीज है। और नर्मदा नदी में जबलपुर में जो भेड़ा घाट है, मार्बल के जो पहाड़ है नर्मदा नदी के दोनों तरफ, वो भी देखने लायक है। ठीक है, यहीं पे डायनासोर के जीवाश्म भी मिले थे। तो ये सब ऐतिहासिक चीजें हैं, ये छह भी उस टेंटेटिव लिस्ट में डाल दिया गया है, ये छह भी उस टेंटेटिव लिस्ट में डाल दिया गया है। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में एमपी में सबसे ज्यादा जंगल है, सबसे ज्यादा नेशनल पार्क है, सबसे ज्यादा वो बाघ भी है। ठीक है, तो इस जगह पर 1500 से 10,000 साल पुरानी पेंटिंग के साथ 50 से अधिक रॉक शेल्टर भी है। बनारस के घाट की बात करें तो भाई सबसे प्राचीन नगरी है, ऋग्वेद में वर्णन है काशी का, मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है, इस समय इसे भी टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है। हायर बेनकल जो महापाषाण स्थल है, महापाषाण मतलब एकदम आदि मानव के जमाने का, जब इंसान जो है शुरू हुए थे, होमोसेपियंस व्यवस्था, तो दोस्तों वहां पे जो 2800 साल पुराने उनके घर हैं और उनकी बस्तियां हैं, अंत्येष्टि स्मारक भी है जहां पे चिताओं को जलाया जाता था, वो सब आज भी वहां पे दोस्तों है। महाराष्ट्र का जो मराठा सैन्य वास्तुकला है, बारह किले, भेड़ा घाट, ये सब दोस्तों जो है आप देख सकते हैं। केरल का जो, अरे तमिलनाडु का जो कांचीपुरम मंदिर है, ये प्राचीन था, एक हजार मंदिर कभी दोस्तों यहां पर थे, अभी 126 बचे हैं। आक्रमणकारियों ने मंदिरों को बहुत नुकसान पहुंचाया। छठवीं सातवीं शताब्दी के समय में ये पल्लव वंश की राजधानी भी हुआ करता था। एक से एक यहाँ पे स्थापत्य कला है, बहुत प्राचीन, छठवीं सातवीं शताब्दी का सोच सकते हैं आप, चौदह पंद्रह सौ साल से भी ज्यादा हो गया। ये महाराष्ट्र का जो बाड़ा पहाड़ी दुर्ग है, पहाड़ के एकदम टॉप पे ऐसे ऐसे किले बनाए जाते थे शिवाजी के, जिसको जीतना औरंगजेब के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता था। और दोस्तों इस पे अभी तान्हाजी अनसंग वॉरियर मूवी भी बनी थी, है ना। उसके बाद ये जो है बेनकल की, ये जो कर्नाटक की, ये जो प्रागैतिहासिक काल आदि मानव स्ट्रक्चर है, देख सकते हैं कैसे कैसे घर थे उनके, कैसे कैसे घर थे, है ना, और उसके ऊपर ऐसे रख देते थे और उसमें रहते थे दोस्तों। ऐसे ही चिताएं जलाने का अंत्येष्टि स्थल भी था। ये एमपी का दोस्तों जबलपुर का भेड़ा घाट है। नर्मदा नदी के किनारे दोनों तरफ मार्बल के पहाड़ हैं, संगमरमर के पहाड़ हैं, प्राकृतिक पहाड़ हैं, ठीक है। उसके बाद सतपुरा टाइगर रिजर्व जहां बाघों की संख्या इतनी है। और ये बनारस का जो है दोस्तों घाट है, अस्सी घाट जिसे कहा जाता है। एक्चुअल में चौरासी घाट, अस्सी घाट मूवी भी आई थी, मसान मूवी आई थी, बनारस के ऊपर राजड़ा मूवी आई थी, बहुत सारी मूवी जो है वाराणसी में शूटिंग होती है। सुबह बनारस दोस्तों, इसकी जो प्राचीनता है कि कोई इंदौर का महाराज, कोई मा, मालवा का महाराज, कोई जो है ग्वालियर का महाराज, हर ने यहाँ पे किले बनाए एकदम एक दूसरे से सटे हुए। और दोस्तों ये जो है पूरा गंगा नदी किनारे ये चौरासी घाट बने हुए हैं। इतना सुंदर लगता है जब यहाँ पे नदी में आप नौका विहार करते हैं। सुबह बनारस इसलिए फेमस है, ठीक सामने से सूर्य उदय होता है रेत में से, और एक तरफ देखो तो ये नजारा और दूसरी तरफ देखो तो सूर्य उदय हो रहा है सुबह बनारस, ठीक है। तो दोस्तों इसे भी टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है। दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस घटना का अद्यतन आदर्श वाक्य तेज, उच्चतर, मजबूत एक साथ है हो गया है? किस इवेंट का दोस्तों मोटो, किस इवेंट का मोटो जो है आदर्श वाक्य है फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर और टुगेदर। फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर और टुगेदर। अभी तक इसका था फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर, लेकिन फास्टर है आप, अच्छी बात है, आप हायर हैं अच्छी बात है, आप स्ट्रॉन्गर है अच्छी बात है, ये तो आप अपनी तारीफ कर रहे हैं। आप बोलिए कि हम सब एक साथ में फास्टर होंगे, हायर होंगे और स्ट्रॉन्गर होंगे, तब लगेगी कि आप दुनिया की बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो दोस्तों यहां पे अगर देखा जाए तो ओलंपिक जो अभी जापान में चल रहा है, टोक्यो जापान, टोक्यो येन, और यहां पे रीवा एरा की शुरुआत हुई है दोस्तों। युग की शुरुआत यहां तब होती है जब सम्राट चेंज होते हैं, तो अब रीवा युग की शुरुआत हुई, इसके पहले हाई से ही एरा चलता था। तो नारुहितो जी यहाँ के नए सम्राट बने हैं अकिहितो जी के बाद। तो नारुहितो जी अकीहितो जी जो है 200 साल के इतिहास में पहली बार जिंदा रहते हुए गद्दी से उतरे। तो दोस्तों यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो है योशिहिदे सुगा, और यहाँ के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे जी, शिंजो आबे जी को पद्म विभूषण हमने दिया है। और अमेरिका ने लीजन ऑफ द मेरिट दिया था, मोदी जी को भी दिया था, ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन को भी दिया था, डोनाल्ड ट्रंप जाते जाते ये दे के गए थे। क्योंकि इन चारों देशों ने मिलकर क्वाड कंट्री बनाई थी, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और भारत, क्वाड कंट्री चाइना को घेरने के लिए। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे ओलंपिक की बात हो रही है। मोहित चौहान ने गाना गाया लक्ष्य तेरा सामने है, ए आर रहमान और अनन्या बिरला ने हिंदुस्तानी वे गाना गाया है इंडियन को चीयर करने के लिए। आसाम ने बोला है कि हम सबको सरकारी नौकरी देंगे और दस हजार पेंशन भी देंगे, हेमंत बिस्वा शर्मा ने बोला है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा है। अफगानिस्तान पर ट्रोइका प्लस मीट में पहली बार भारत को किस देश ने आमंत्रित किया है? दोस्तों भारत को कहीं ना कहीं तालिबान के हावी होने से अफगानिस्तान में कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है, क्योंकि अमेरिका के साथ भारत है और भारत जो है पाकिस्तान का भी दुश्मन है और तालिबान को पाकिस्तान सपोर्ट करता है, चाइना सपोर्ट करता है। तो भारत के लिए मुश्किल थी कि भारत के लिए वार्ता कौन करेगा कि भाई तालिबान तुम भारत से दुश्मनी मत लो फालतू में। तो रशिया से बोला, रशिया पुराना मित्र है भारत का, तो रशिया ने शुरू में मना कर दिया, लेकिन फिर भाई बातचीत चली और रशिया ने बोला कि ठीक है हम आपका तालिबान से बात करवाएंगे। अब अफगानिस्तान पे एक मीट कर रहा है रशिया और जिसमें उसने भारत को आमंत्रित किया है। अफगानिस्तान पर ट्रोइका प्लस मीट है दोस्तों, जिसमें रशिया ने भारत को इनवाइट किया। रशिया हमारा बहुत प्राचीन मित्र है, इंद्र युद्धाभ्यास चलाते हैं, ब्रह्मोस मिसाइल हम इसके साथ मिलकर बनाते हैं। Russia, Moscow rouble, Vladimir Putin, ठीक है। रशिया में दुनिया का पहला फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट भी बनाया गया है, न्यूक्लियर पावर प्लांट फ्लोटिंग, तैरता हुआ। रशिया ने पहली बार भारत को अफगानिस्तान पर, देखिए इसमें कौन कौन है, रशिया है, यूएसए है, चाइना है, ये तीन लोग अफगानिस्तान पर बात कर रहे हैं। इसमें इंडिया को भी बुलाया है और इसमें ईरान को भी बुलाया गया, यानी सारे दुश्मन इसमें रहेंगे। ईरान और अमेरिका आपस में दुश्मन है, ये रहेंगे, भारत पाकिस्तान चाइना रहेंगे, पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी रहेगा इसमें, यानी सारे अपोजिट पोल जो है यहाँ पे रहेंगे, यानी पक्ष विपक्ष दोनों रहेगा। जुलाई 2021 में रोबोटिक्स कंपनी MX3D ने दुनिया का पहला 3D प्रिंटेड स्टील ब्रिज विकसित किया है दोस्तों। दुनिया का पहला 3D printed steel bridge, steel bridge पर 3D प्रिंटिंग करना, उसको दोस्तों इतना मोल्ड करना, इतना डिजाइन बनाना, ये भी बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो एम्स्टर्डम जो कि नीदरलैंड की कैपिटल है और यूरो इसकी करेंसी है दोस्तों, यहां पर दुनिया का पहला 3D का जो है पुल का उद्घाटन किया गया। ये देख सकते हैं स्टील का ये जो है 3D प्रिंटिंग जो है कि ये पुल जो है बनाया गया है, किस तरीके से इसको जो है थ्री डी डिजाइन दिया गया है, ठीक है। और दोस्तों अगर एम्स्टर्डम की बात की जाए, एम्स्टर्डम की बात की जाए, एम्स्टर्डम दुनिया का पहला शेयर बाजार है, पहला स्टॉक एक्सचेंज दुनिया का। ये रीजनल रूरल बैंक में क्वेश्चन पूछा था एम्स्टर्डम, ठीक है, याद रहेगा सभी लोगों को, क्लियर है। चलिए, जुलाई 2021 में डॉट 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 ने यूनिसेफ और नीति आयोग के साथ भागीदारी की। डॉट डॉट आकांक्षी जिलों में कोविड 19 टीकाकरण अभियान परियोजना कवच शुरू किया गया। दोस्तों समझिए, यूनिसेफ पेरिस बच्चों के लिए काम करती है, children emergency fund, UNICEF New York, sorry UNESCO नहीं है, यूनिसेफ है। नीति आयोग न्यू दिल्ली, भारत सरकार की थिंक टैंक। और यहां पे बात हो रही है आकांक्षी जिलों की। आकांक्षी जिला यानी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, जो सबसे बॉटम वाले जिले होते हैं। 112 भारत में आकांक्षी जिले हैं, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है। कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है? 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है। अब दोस्तों यहां पर वैक्सीन कैंपेन प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है यूनिसेफ की मदद से, कवच। अब दोस्तों इसमें हम यहाँ पे कौन सी फाउंडेशन और जुड़ी हुई है? तीन कंपनियां हैं, यूनिसेफ, नीति आयोग और तीसरी कौन है? तो दोस्तों एनएससी फाउंडेशन है, एनएससी फाउंडेशन है। और कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में ये अभियान चलाया जा रहा है? पांच एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में ये अभियान चलाए जा रहे हैं, ठीक है। पांच जिले कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र में नंदुरबार, उस्मानाबाद, राजस्थान में करौली, तमिलनाडु में रामनाथपुरम और नागालैंड में किफिर। नागालैंड को अमूर फाल्कन बाज का वर्ल्ड कैपिटल कहा जाता है, ठीक है। इस बार एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में बेस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट कौन सा बना था बताइएगा? बिहार का कोई था बना, बिहार का कोई जिला है, ठीक है, क्लियर है, याद रखिएगा। ओल्डेस्ट ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज भारत का बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। भारत का ही नहीं, एशिया का सबसे पुराना stock exchange Bombay stock exchange है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 में आया था, ठीक है। किस संस्थान ने विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जिसमें उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू की वर्चुअल भागीदारी देखी गई? तो दोस्तों सोनीपत हरियाणा में ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। दोस्तों उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू भी थे और यहां पर हमारे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी थे। हमारे नए नए शिक्षा मंत्री बने हैं धर्मेंद्र प्रधान, धर्मेंद्र प्रधान।
ठीक है, क्लियर है? तो OP Jindal global university Sonipat Haryana. Jindal से याद आया, हरियाणा में नवीन जिंदल साहब थे लड़के, उन्होंने जब अमेरिका से पढ़ के आए तो उन्होंने कहा तिरंगा हमें क्यों नहीं फहराने दिया जाता है, अमेरिका में तो अमेरिकन अपने घर पे तिरंगा फहराते हैं। इन्होंने चुनाव वो लड़ा, केस लड़ा, और तब भारतीय ध्वज संहिता आई और जिसमें तिरंगा फहराने का जो है सबको अधिकार मिला। इन्हीं की माताजी सावित्री जिंदल कहा जाए तो दुनिया भारत की सबसे अमीर महिला भी रह चुकी हैं। अब आजकल तो चुनाव उनाव लड़ती हैं, राजनीति में थोड़ा हो गई हैं। अब रोशनी नादर मल्होत्रा जो एचसीएल टेक्नोलॉजी की हैं वो सबसे अमीर महिला है। तो दोस्तों यहां पर इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। दोस्तों किस देश को 2032 ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों की मेजबानी सौंपी गई है? किस देश को 2032 के ओलंपिक जहां होता है वहीं पे पैरा ओलंपिक होता है। दोस्तों यहां से हम लोग का रिवीजन शुरू हो रहा है, यहां से रिवीजन रैपिड फायर शुरू हो रहा है। यहां से अब हम लोग ज्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि अब हम लोग रोज आपके डिमांड पे पिछले इंपॉर्टेंट Current Affairs को जरूर पढ़ते हैं पिछले दिन के। तो दोस्तों 2032 में ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों की मेजबानी सौंपी गई है किसे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया को। ऑस्ट्रेलिया यूएसए के बाद दूसरा देश बन गया है जिसके तीन शहरों ने ओलंपिक की मेजबानी की है। 1956 में मेलबर्न ने, सन 2000 में सिडनी ने। इसी सिडनी में कर्णम मालेश्वरी ने वेट लिफ्टिंग में ब्रॉन्ज जीता था, पहली भारतीय महिला थी ओलंपिक जीतने वाली, और उन्हें दिल्ली यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर कुलपति अभी केजरीवाल ने बनाया, देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है। किस बैंक ने हाल ही में पैसा लो को अपना नेशनल कॉर्पोरेट बिजनेस करस्पॉन्डेंट चुना है? दोस्तों बिजनेस करस्पॉन्डेंट क्या होता है? एक तरीके से फ्रेंचाइजी होती है, कमीशन पे आप काम करेंगे। दोस्तों 66,000 बिजनेस करस्पॉन्डेंट हैं उस बैंक के, 22,000 ब्रांचेज हैं उस बैंक के। दुनिया की सबसे बड़ी बैंक है ब्रांचों की संख्या के मामले में। 58,400 एटीएम है दोस्तों। उसका नाम है एसबीआई। एसबीआई दोस्तों 1 जुलाई 1955 को गोरेवाला कमेटी के रिकमेंडेशन पर आई थी। टाइटन के साथ टाइटन पे ने शुरू किया, बीएसएनएल के साथ भारत इंस्टा पे शुरू किया। एसबीआई ने कवच नाम से 5 लाख का पर्सनल लोन शुरू किया हेल्थ सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए, और 100 करोड़ का लोन देने के लिए आरोग्यम जो है नाम से बिजनेस लोन की स्कीम शुरू की है एसबीआई ने। ठीक है, क्लियर है? चलिए, एसबीआई के चेयरमैन दिनेश कुमार खारा है और हेडक्वार्टर है मुंबई। गोरेवाला कमेटी के रिकमेंडेशन पर यह आई थी 1 जुलाई 1955। इसके ऐप का नाम है योनो ऐप, जिसका फुल फॉर्म है यू ओनली नीड वन। और जब 6 बैंक इसमें मर्ज हुए थे 2 साल पहले, तो इसने अपना बैंक का नाम टैगलाइन बदल के कर लिया था बड़े बैंक के बड़े फायदे, बड़े बैंक के बड़े फायदे।
दोस्तों National Highway Authority of India का पदभार किसने संभाला है? अरमान गिरिधर ने संभाला है। टीवी नरेंद्रन तो सीआईआई के हेड हैं और मनोज मुकुंद नरवाणे भारतीय सेना के जनरल हैं, इंडियन आर्मी के, जिन्हें नेपाल ने मानद उपाधि दी है। दोस्तों नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अध्यक्ष अभी तक सुखबीर सिंह सिंधु थे, ये अब उत्तराखंड के मुख्य सचिव हो जाएंगे। और ये सचिव थे रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के अरमानेस गिरधर, ये अब बन जाएंगे यहाँ पे एनएचएआई के अध्यक्ष। एरियल हेनरी किस देश के नए प्रधानमंत्री? दोस्तों यहाँ प्रधानमंत्री कर लीजिएगा, पीएम का कार्यभार संभाल रहे हैं। दोस्तों एरियल हेनरी जो है, एरियल हेनरी हैती के प्रधानमंत्री का कार्यभार संभाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ के राष्ट्रपति की घर में घुस के हत्या कर दी गई, इनके वाइफ को भी मारा गया था। तो भाई इनके नहीं, ये तो जो, जो थे वो तो मर गए, है ना। एरियल हेनरी को नया प्रधानमंत्री बनाया गया ताकि हैती में जो विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं, अस्थिरता है, वो खत्म हो जाए। तो मारा किसे गया था दोस्तों? जोवेनल मोइस को। राष्ट्रपति भी सेफ नहीं है, घर में घुस के मार दिया गया। हैती की जो कैपिटल है पोर्ट ओ प्रिंस है और गॉड यहाँ की करेंसी है। और दोस्तों हैती जो है नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में आता है। जुलाई 2021 में भारत ने जयनगर से पहली हाई स्पीड रेल ट्रेन का सफलतापूर्वक संचालन किया है दोस्तों। तो भारत ने जयनगर से दोस्तों नेपाल के कुर्ता में जो है इसे जो है किया है। भारत के जयनगर और नेपाल के कुर्ता में रेलवे शुरू हुआ है दोस्तों। नेपाल ने अभी हमारे साथ एक एग्रीमेंट किया जिसमें हमारे पोर्ट का यूज करके ये शिपमेंट मंगाएगा। नेपाल में अभी जो है शेर बहादुर देउबा नए प्रधानमंत्री बने हैं। राष्ट्रपति यहाँ पे विद्या देवी भंडारी है, शीतल निवास उनके घर को कहते हैं। और दोस्तों ये भारत के पक्षधर हैं शेर बहादुर देउबा, जो नए नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। काठमांडू यहाँ की कैपिटल है, जहां सार्क का मुख्यालय है और रुपया यहाँ की करेंसी है। सार्क दोस्तों याद रखिएगा, सार्क में आठ देश हैं जो मोदी जी के शपथ ग्रहण में भी आए थे 2014 में। जब आपको पेन होता है तो आप एमबीबीएस डॉक्टर के पास जाते हैं। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल, मालदीव, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका। दोस्तों जुलाई 2021 में लेगिट डॉक के साथ साझेदारी में दुनिया की सबसे बड़ी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वाली एजुकेशनल क्रेडेंशियल सिस्टम प्रणाली को लागू किया, जिससे भारत इस प्रणाली को शुरू करने वाला दुनिया का कौन सा नंबर का देश बन गया। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी दुनिया की सबसे सेफ टेक्नोलॉजी है, जिसे कोई हैक नहीं कर पाया आज तक। बिटकॉइन को कोई हैक नहीं कर पाया, कोई रोक भी नहीं पाया, प्रतिबंधित भी नहीं कर पाया कि नहीं ये लीगल करेंसी नहीं है। तो दोस्तों ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अब सबसे सेफ है। तो एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स जो है कि इसके थ्रू दिया जा रहा है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा, और ऐसा करने से भारत दुनिया का चौथा देश बन गया है, माल्टा, सिंगापुर और बहरीन के बाद Bahrain Manama dinar, Bahrain Manama dinar जहां पे 16 किस्म के आम की अभी जो है प्रदर्शनी लगाई गई और फाजिल आम मालदा से यहां भेजा गया। जरदालू आम यूके भेजा गया जो कि बिहार का भागलपुर का आम था। ग्रामीण भारत ने नए बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के लिए किस पेमेंट बैंक के साथ टाई अप किया है? तो एनएसडीएल पेमेंट बैंक के साथ टाई अप किया है। नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड जो कि आपकी शेयर खरीदते हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से, तो वो डिपॉजिटरी में आपका प्रूफ भी पड़ा रहता है, उसे जो है दोस्तों एनएसडीएल कहते हैं। एनएसडीएल अभी प्राइवेट बैंक में पेमेंट बैंक के रूप में 2018 में आ गया इस फील्ड में भी, इसका मुख्यालय मुंबई में। उस बैंक का नाम बताइए जिसने प्रथम लॉन्च करने के लिए, प्रथम अभियान लॉन्च करने के लिए यूग्रो कैपिटल के साथ भागीदारी की है। ये प्रथम है क्या? एमएसएमई सेक्टर को 1000 करोड़ रुपए का को लेंडिंग कार्यक्रम। को लेंडिंग कार्यक्रम मतलब, पहले आंसर देखते हैं, bank of Baroda. Bank of Baroda UGRO capital को पैसा देगा, यूग्रो कैपिटल एमएसएमई सेक्टर को पैसा देगा, तो इसे को लेंडिंग मॉडल कहते हैं। क्या कहते हैं कि बैंक एनबीएफसी को पैसा देंगे एमएसएमई सेक्टर्स को लोन देने के लिए, इसे को लेंडिंग मॉडल कहा जाता है। The stranger in the mirror book के लेखक कौन है दोस्तों? तो राकेश ओम प्रकाश मेहरा है। कल मैंने आपसे पूछा था राकेश ओम प्रकाश मेहरा की मूवीज का नाम बताइए, आप लोग ने नहीं बताया था। बहुत दुख हुआ था कि आप लोग मूवी भी नहीं देखते हैं। अच्छी अच्छी मूवी इन्होंने बनाई है जिससे कि आपकी सोच बदल जाए। रंग दे बसंती इन्होंने बनाई है, दिल्ली सिक्स बनाई है। समाज पे ये चोट करते हैं कि भाई कोई भी वो मुंह नोचवा नहीं होता है कि जो रात को आपके घर छत पे आके मुंह नोच ले या कोई बाल काट ले, है ना। दिल्ली सिक्स बनाई, रंग दे बसंती बनाई, इन्होंने भाग मिल्खा भाग बनाई। भाग मिल्खा भाग की स्टोरी मैंने आपको बताया था, मिल्खा सिंह और इनकी वाइफ निर्मल मिल्खा सिंह का भी निधन हुआ है कोरोना की वजह से। ठीक है, क्लियर है। तो ये अच्छी मूवी बनाते हैं, इनकी बुक है the stranger in the mirror. तो जब मूवी अच्छी बनाते हैं तो बुक भी अच्छी लिखे होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। वरना रीता राममूर्ति गुप्ता जी ने इनकी बुक लिखने में सहायता की है, क्योंकि लेखिका ये है, वो तो खाली भावना प्रकट कर सकते हैं। हाल ही में किस देश ने एस फाइव हंड्रेड मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? एस फोर हंड्रेड हमने इनसे लिया है दोस्तों, तो अमेरिका हमसे नाराज हो गया था, वो देश है रशिया। रशिया से आज भी हम सबसे ज्यादा आर्म्स सप्लाई लेते हैं, 49% सप्लाई हम रशिया से लेते हैं। ठीक है, क्लियर है, समझ गए। और ये तीनों मूवी आपने देखी है, ये बात है, रंग दे बसंती आपने देखी ही होगी, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है।
तो दोस्तों यहां पे बात हो रही है S five hundred air defence missile system की। मिसाइल को एयर में ही खत्म कर देगा। एस फोर हंड्रेड हमारे पास है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लगा रहा मथुरा में, यूपी के मथुरा में लगा रहा है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन भारत की सबसे प्रॉफिटेबल सरकारी कंपनी है। बेस्ट एम्प्लॉयर सरकारी कंपनी में एनटीपीसी है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के अध्यक्ष है श्रीकांत माधव वैद्य, मुंबई हेडक्वार्टर। 30 जून 1959 को इसकी स्थापना हुई थी। पहला बुक विलेज दोस्तों भारत का कहां बना है? केरल में बना है पहला बुक विलेज। कोल्लम जिले के पेरुमकुलम में पहला बुक विलेज बना है। दोस्तों हाल ही में 20 जुलाई को जब मून लैंडिंग डे है, नील आर्मस्ट्रांग 1969 में जब मून पे लैंड किए थे, उस दिन को ऐतिहासिक और बनाने के लिए न्यू शेफर्ड रॉकेट से ब्लू ओरिजिन कंपनी के और अमेजॉन कंपनी के मालिक, ब्लू ओरिजिन कंपनी इनकी स्पेस टैक्सी सेवा देने वाली कंपनी है, जेफ बेजोस जी जो है अंतरिक्ष गए थे तीन और लोगों को लेकर, जिसमें एक उनके भाई थे, एक बयासी वर्षीय वैली फंक थे, वैली फंक, वैली फंक, और दूसरे थे दोस्तों ओलिवर डेमन, ओलिवर डेमन जो कि 18 साल के स्टूडेंट हैं। तो एक सबसे कम उम्र, एक सबसे अधिक उम्र, और दोनों भाई जय बीरू चले गए थे। भाई का नाम है मार्क बेजोस। मारा था उनको बचपन में बहुत जेफ ने, जेफ बेजोस को मारा था बहुत, तो नाम उनका पड़ गया मार्क बेजोस। ये याद रखने के लिए। किस राज्य में दोस्तों इंडियन हेरिटेज इंस्टीट्यूट बनाया जाएगा? एक ऐसा इंस्टीट्यूट, एक ऐसा शिक्षण संस्थान जहां पे भारत की ऐतिहासिक पद्धतियों पे रिसर्च होंगे दोस्तों। ये बहुत जरूरी है भारत की प्राचीन चीजों को वापस से जीवित करना। ये नोएडा के गौतम बुद्ध नगर में शुरू किया जाएगा। नोएडा में ही भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा भी शुरू हो रही है। सैलरी अकाउंट के लिए किस बैंक ने भारतीय इंडियन नेवी के साथ समझौता किया है? तो ये दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक ने किया। कोटक महिंद्रा बैंक के मालिक उदय कोटक एशिया के सबसे अमीर बैंकर हैं। 2003 में ये संस्था आई थी, मुंबई हेडक्वार्टर है। कोना कोना उम्मीद इसकी योजना है, ठीक है। कांस फिल्म फेस्टिवल में भारत की ओर से बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड किसने जीता है? पायल कपाड़िया ने जीता है दोस्तों golden eye award, a night of knowing nothing के लिए, a night of knowing nothing के लिए। दोस्तों Indian film festival of Los Angeles, of Los Angeles, of Los Angeles, ये यहां पे अवार्ड किसने जीता? बिट्टू ने जीता है बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड, और पिग सेथुमन ने जीता है दोस्तों यहां पे बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड, ठीक है। यहां पे देखा जाए तो मिलन चक्रवर्ती की सेथुमन जो है ये सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए ग्रैंड जूरी अवार्ड जीत दी है, और करिश्मा दुबे की बिट्टू जो है ये बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड जीती है।
इसके बाद दोस्तों पायल कपाड़िया को कांस में यहाँ पे अवार्ड दिया गया है नाइट ऑफ नोविंग नथिंग के लिए, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड यहाँ पे इन्हें दिया गया है। दोस्तों यूके इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, यूके इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में राहगीर मूवी के लिए तिलोत्तमा सोम को अवार्ड दिया गया है और गौतम घोष को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। तिलोत्तमा सोम को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया क्योंकि तिलोत्तमा सोम ने सर मूवी के लिए भी बेस्ट एक्टिंग का अवार्ड जीता है इंडिया में, है ना दोस्तों। इसके बाद बात करें तो यूके इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, यूके इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में ये सोनल है, सोनल जो है इनको बेस्ट स्क्रिप्ट राइटिंग का अवार्ड मिला है इनकी मूवी मैनी के लिए। ये पहले एक्ट्रेस थी, अब आजकल मूवी बना रही हैं। तो मियामी में, मियामी में, मियामी में दोस्तों इन्होंने मियामी फिल्म फेस्टिवल में चार अवार्ड जीते हैं। तो यूके में स्क्रिप्ट राइटिंग का अवार्ड जीता है, मियामी में चार अवार्ड जीते हैं। पूरे अवार्डों की लिस्ट यहां पे इनकी है। इसके बाद दोस्तों New York international film festival की बात करते हैं तो अनुपम खेर को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है हैप्पी बर्थडे मूवी में बेहतरीन अनुभव के लिए। और दोस्तों शॉर्ट फिल्म का अवार्ड भी दोस्तों अनुपम खेर को मिला है, हमारे हैप्पी बर्थडे को मिला है। Best actor Anupam Kher, best short film happy birthday. दोस्तों नेशनल पेंशन स्कीम को और अटल पेंशन योजना को, भारत के जितने भी पेंशन फंड है उनको पीएफआरडीए रेगुलेट करता है। इसमें अब पेंशन फंड्स में डायरेक्ट जनता भी निवेश कर पाएगी। अभी तक हम म्यूचुअल फंड्स के थ्रू खरीदते थे, अब पीएफआरडीए ने यह भी बदला है और एफडीआई की सीमा को भी बढ़ा के चौहत्तर परसेंट कर दिया है ताकि विदेशी निवेश भी इस फील्ड में मिल सके। ऐसा ही आरबीआई ने भी किया था, ऐसा ही आरबीआई ने भी किया था। दोस्तों शाम को छह बजे हम लोग पोल पे जो है करते हैं, शाम को छह बजे अनअकैडमी ऐप में फ्री क्लास करते हैं, जिसमें पोल के माध्यम से जुलाई मंथली करंट अफेयर चल रहा है, जिसमें जवाब आप देते हैं ऑडियंस पोल के थ्रू। बहुत मजा आता है, बहुत ही ज्यादा मजा आता है दोस्तों। इस क्लास को आपको छोड़ना नहीं है। दोपहर में एक बजे मैं आरबीआई पढ़ा रहा हूं, पूरा पोस्टमार्टम कर रहा हूं इसी ऐप पर। अनअकैडमी ऐप पे फ्री क्लास होती है 75%, जिसे आप अब इंटरेक्टिव तरीके से पढ़ सकते हैं। फॉलो करने के लिए नीचे लिंक दिया होगा डिस्क्रिप्शन में, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैंने जितने भी बैंकिंग के बेसिक लेक्चर पढ़ाए हैं वहां पे मिल जाएगा। जुलाई मंथली करंट अफेयर की चौथी क्लास आज होगी, तो बाकी तीन क्लास भी आज आप देख सकते हैं। पूरा मंथली रिवाइज हो जाएगा, क्योंकि इस बार आप एसबीआई क्लर्क के प्री में इन्वॉल्व थे तो जुलाई आपने पढ़ा नहीं है ठीक से, तो वो पढ़ेंगे तो मजा आ जाएगा। तो दोस्तों 74% पीएफआरडीए के हेड कौन है? श्री सुप्रतिम बंदोपाध्याय, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर। 23 अगस्त 2003 को इसकी स्थापना हुई थी।
दोस्तों रात को 9 बजे मैं best 200 plus six month current affair भी करा रहा हूं। नाम स्टैटिक जीके है लेकिन अंदर सिक्स मंथ करंट अफेयर ही चल रहा है। वाईफाई स्टडी 2.0 चैनल पे, वाईफाई स्टडी 2.0 चैनल पे दोस्तों, ठीक है। किस परिषद ने हाल ही में नए सदस्यों के रूप में मंगोलिया, तजाकिस्तान और स्विट्जरलैंड को शामिल किया है? तो दोस्तों 106 मेंबर हो गए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के, अब 106 मेंबर हो गए। ये तीन देश भी अब क्रिकेट खेलेंगे, यहाँ पे मेंबर हो गए। इसका मुख्यालय दुबई में है, यूएई में, आईसीसी का। आईसीसी के हेड ग्रेग बार्कले हैं जो न्यूजीलैंड के हैं। न्यूजीलैंड का ऑकलैंड भारत का बेस्ट शहर है, ठीक है दोस्तों। अभी कहां पे बालिका पंचायत शुरू हुई है? तो दोस्तों गुजरात के कच्छ जिले में कुनरिया गांव, कुनरिया गांव, कुनरिया, कुनरिया गांव जो है कच्छ जिले का बालिका पंचायत। यहाँ पे बालिका वधु सीरियल से प्रेरित होकर 10 से 21 साल की लड़कियों में लीडरशिप पैदा करने के लिए चुनाव कराया गया। कच्छ जिला भारत का सबसे बड़ा जिला है, भारत का सबसे पश्चिमी जिला है, सबसे वेस्टर्न पॉइंट है। और कच्छ में एनटीपीसी भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क भी बना रहा है। गुजरात में इलेक्ट्रिक सिटी भारत का पहला बना है केवड़िया। राज्यसभा में सदन के उपनेता के रूप में मुख्तार अब्बास नकवी को चुना गया है। सदन के नेता पीयूष गोयल चुने गए हैं और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू जी हैं, क्योंकि यही उपराष्ट्रपति हैं और जो उपराष्ट्रपति होता है भारत का वही राज्यसभा का सभापति होता है। लोकसभा में सदन का नेता हमेशा प्रधानमंत्री होता है और स्पीकर है ओम प्रकाश बिरला, कोटा से चुन के आते हैं। भारत में दूसरा गूगल क्लाउड रीजन, दूसरा गूगल क्लाउड रीजन ये कहां पे लॉन्च किया गया है? दिल्ली में एनसीआर रीजन में लॉन्च किया गया। पहला कहां किया गया था? पहला 2017 में लॉन्च किया गया था मुंबई में, ठीक है। हाल ही में किसके द्वारा द इंडिया स्टोरी लिखी गई है? तो बिमल जलान साहब आरबीआई के पूर्व गवर्नर है, इनके द्वारा द इंडिया स्टोरी लिखी गई है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल भी हैं, इनके द्वारा लिखी गई है overdraft movie, overdraft book, overdraft the saving the Indian saver. और एक रघुराम राजन की है I do what I do. Raghuram Rajan जो है तेईसवें गवर्नर थे, ये तेईसवें गवर्नर थे, ये भी आरबीआई में पूछा था। ये चौबीसवें गवर्नर है और ये पच्चीसवें गवर्नर शक्तिकांत दास। ठीक है, तो आप कम से कम रघुराम राजन को भी पूछ लिया आरबीआई में जो टेंथ पास एग्जाम था, तो बहुत बड़ी बात है। ठीक है इसके बाद दोस्तों भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा कहां शुरू हुई है? Noida, new Okhla industrial development authority, Bharat का यूपी का पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन, यहां से नोएडा फिल्म सिटी तक जाएगी। नोएडा में यमुना एक्सप्रेस वे पर जेवर एयरपोर्ट है, उस जेवर एयरपोर्ट से फिल्म सिटी तक जाएगी। नोएडा में ही फिल्म सिटी भी है। तो 14 किलोमीटर की दूरी होगी, आठ सौ बासठ करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस जेवर एयरपोर्ट को दोस्तों, इस जेवर एयरपोर्ट को बनाया जा रहा है ज्यूरिख के, के मदद से, ज्यूरिख एयरपोर्ट की मदद से डेवलप किया जा रहा है। तो दोस्तों आपको इस सेशन कैसा लगा? अगर सेशन पसंद आया या आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो जरूर दीजिए, मैं आपके हर सुझाव का स्वागत करता हूं। ठीक है, अगर सेशन पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों, सेशन को शेयर कीजिएगा। ओके, क्लियर है? ईमेल पर वेरीफाई नहीं हो रहा है सूरज, तो मोबाइल नंबर से कर लो, ईमेल से मत करो, ऐप पे मोबाइल नंबर से जो है कि एंट्री कर लो, क्या दिक्कत है? एक बार अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कर लो। रामकृष्ण पी राजू कह रहे सर जबरदस्त सेशन, नैन्सी करिए नाइस सेशन, श्रुतिका कह रही है thank you sir nice session, Diksha. देखिए संगीता बता रही सूरज आपने पहले ऐप में रजिस्टर किया होगा इसलिए अब नहीं ले रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे क्यूआर कोड भी दिया हुआ है मेरा, यहाँ से भी आप जो है अनअकैडमी ऐप पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। रात को वाईफाई स्टडी 2.0 पे रात को 9 बजे मेरी क्लास होती है, 1 बजे और 6 बजे ऐप पर क्लास होती है, और जरूर जुड़िएगा, मजा आ जाएगा। और आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी गुरु गुरु पूर्णिमा। ठीक है, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए, अपना बेहद ख्याल रखिए, घर पे रहिए, थर्ड वेव की चपेट में मत आइए क्योंकि केसेस बढ़ रहे हैं, केसेस बढ़ रहे हैं, बड़ा दर्दनाक स्थिति रहा है भारत में। थर्ड वेव अपने से नहीं आएगा, आप ही लाओगे, तो आप सजग रहोगे तो नहीं आएगा। कोई जरूरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है कि आए ही आए। आपने सेकेंड वेव में सोचा कि सेकेंड वेव नहीं आएगा, तब इतना हद तक बना। आप में मैं जब बोल रहा हूं तो मैं खुद आता हूं उसमें। मैंने बहुत हल्के में लिया था, मैंने 27 अप्रैल तक स्टूडियो से क्लास ली थी जब लोग घर चले गए थे, मैं दिल्ली में ही बैठा रहा। हल्के में लिया तो जिंदगी की सच्चाई से उसने रूबरू कराया कि ये सब मोह माया है, जो तुम जिस खेल में दौड़ रहे हो वो सब मोह माया है, जिंदगी रहेगी तब ना ये सब करोगे। तो मेरे बच्चों ने भी कहा, जितने स्टूडेंट्स थे, कि सर आपकी जिंदगी हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, आप रहोगे तब तो हम सेलेक्ट होंगे, तो आप पहले अपना ख्याल रखो। मैं 15 दिन के बाद आ रहा था ज्वाइन करने, तो बच्चों ने कहा नहीं सर आप प्रॉपर रेस्ट करो, तो एक हफ्ते और रेस्ट कराया बच्चों ने। तो खैर ये सब आपका प्यार है।
ठीक है, इस बार सभी को अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करना ही होगा, मेरा नाम रोशन करना होगा, ठीक है, बिल्कुल सभी को भैया बहुत बहुत बधाई। चलो, तो इसलिए थर्ड वेव अपने से नहीं आएगा। चलिए bye bye, take care, love you, bye.